हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूँ बढ़िया होंगे। Welcome to World Today Scoop. आज हम लोग बात करेंगे कि India की स्ट्रैटेजी क्या हो सकती है नेक्स्ट मैच के लिए, जो कि Sri Lanka से कल ही है और बहुत ही इंपॉर्टेंट मैच होगा India के लिए। सुपर फोर्स में ये मैच India को जीतना बहुत ज़रूरी होगा दोस्तों। तो सब पे बात करेंगे दोस्तों, क्या टीम खेलनी चाहिए कल, क्या गलती हुई थी कल और कहाँ कहाँ मैच हारे। आपको दिलचस्प बातें बताऊंगा मैं, आपको बहुत मज़ा आने वाला है। तो हमारे इस वीडियो में बने रहिए लास्ट तक, और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक करिएगा। तो सबसे पहले बात कि India की 11 जो कल खेली है, क्या वही 11 के साथ आप जाना चाहेंगे कल? तो उसके हिसाब से आपको देखना होगा कि कल की 11 खेली क्या थी। तो उसमें आप देखिए कि राहुल, रोहित, Kohli, स्काई, पंत, हार्दिक, दीपक, भुवनेश्वर, रवि बिश्नोई, चहल एंड Arshdeep. तो इसमें से आप क्या नहीं खिलाओगे? मेरे हिसाब से कल चहल को बैठाना चाहिए, बहुत हो गया। आपने अच्छे अच्छे चांसेस दिए चहल को, पूरा कॉन्फिडेंस से खिलाया है, बड़े बड़े मैचेस में उन्होंने परफॉर्म नहीं करके दिया है। आप आईपीएल प्लेऑफ्स में चले जाओ, उनके विकेट नहीं थे। आप आरसीबी के शायद अगेंस्ट उन, उनको विकेट नहीं मिली थी, और अगेंस्ट गुजरात टाइटंस भी उन, वो विकेटलेस गए थे, तो और काफ़ी रन भी दिया था उन्होंने प्लेऑफ्स में। और फिर आप कल का मैच देख लो और फिर फर्स्ट मैच देख लो पाकिस्तान से इसी टूर्नामेंट का, चार ओवर में बत्तीस रन दिए थे उस मैच में, और कल चार ओवर में फोर्टी थ्री दिए थे। तो आप यहीं से देख सकते हो कि चहल बड़े मैच में परफॉर्म नहीं करते नज़र आ रहे हैं। और Ashwin मेरे को लगता है यहाँ अपॉर्चुनिटी ग्रैब कर सकते हैं। अब फील्डर दोनों एक ही दर्जे के हैं, मैं बहुत ऊपर नीचे नहीं मानूंगा, उन्नीस बीस का ही फ़र्क होगा अगर होगा भी तो। तो बैटिंग दे देंगे आपको Ashwin, तो Ashwin को आप खिला सकते हो। मेरे हिसाब से कल Ashwin को खेलना चाहिए, एक एक्सपीरियंस प्लेयर भी है, ऐसा नहीं कि उनको सीधे स्लॉट कर दिया तो जाए तो वो परफॉर्म नहीं कर पाएंगे, वो परफॉर्म करेंगे दोस्तों। तो आप Ashwin के साथ रिस्क ले सकते हो। मेरे हिसाब से Ashwin को कल खेलना चाहिए इन प्लेस ऑफ चहल। और आप क्या चेंजेस कर सकते हो, तो आप दीपक हुडा को बाहर करके Axar Patel को ला सकते हो, क्योंकि आप अगर छः Batter से रन नहीं मार पा रहे हो तो सातवां Batter भी आपको मुश्किल ही होगा कि रन करके दे। और ऊपर से ऐसी बॉलिंग नहीं है Sri Lanka की आपको कि बहुत ट्रबल कर दे, अगर आप उसमें भी ट्रबल हो जाते हो तब तो मुश्किल होगा। और ऊपर से जब चहल बाहर जाते हैं और Ashwin अंदर आते हैं तो आपकी बैटिंग ऑलरेडी लंबी हो जाएगी और सिक्स बॉलिंग ऑप्शन भी हो जाएगा, तो फ्लेक्सिबिलिटी आ जाएगी कैप्टनसी में रोहित शर्मा को। तो ये सब बेनिफिट्स हैं। तो मेरे हिसाब से कल दो चेंजेस होने चाहिए, एक चहल बाहर जाने चाहिए और Ashwin अंदर आने चाहिए, और एक दीपक हुडा की जगह Axar Patel को खेलना चाहिए। और मैं बाकी इलेवन तो वही रखूँगा। और अब अगर बात करें कि बहुत सारी ट्रोलिंग हो रही है Arshdeep को, तो मैं मानता हूँ कि जो इंडियन है वो ट्रोलिंग नहीं कर रहा होगा। सबको पता है कि कैच किसी से भी छूट सकता है, सबने Cricket खेली होगी कहीं ना कहीं, कैचेस छूटते हैं दोस्तों। ये ट्रोलिंग जो आ रही है वो अक्रॉस द बॉर्डर आ रही है, वो वहीं से आ रही है, ऐसी ट्रोलिंग हम लोग नहीं करते हैं। और आप देख सकते हैं कि कैचेस तो छूट सकते हैं ना दोस्तों, उस पर अगर आप उस पर बात कर रहे हो तो वो गलत है, क्योंकि हार्दिक पांड्या ने भी फर्स्ट ओवर में ही रिजवान की रन आउट छोड़ दी थी। तो इसका मतलब क्या कि हार्दिक पांड्या के पीछे पड़ जाएगा लोग? ऐसा नहीं होता दोस्तों, मैच कभी भी चेंज हो सकता है। मेरा अभी भी मानना है, जैसे कि मैंने कल के वीडियो में भी बोला था कि दो ओवर में 26 रन बाकी थे, तो अगर आप 26 रन नहीं बचा पा रहे हो दो ओवर में, तो आप फिर किसी एक प्लेयर को लेकर बोलना ये सही बात नहीं है। आप तभी भी मैच जीत सकते थे अगर भुवनेश्वर कुमार 10 या 11 रन देते, तो उससे क्या होता है कि 8 रन और होते Arshdeep के साथ, मतलब 15 रन होते उसको डिफेंड करने के लिए, तो वो मैच शायद बचा लेता। तो उसको सिर्फ बोलना और एक प्लेयर को ब्लेम कर देना, हम लोग ने ओवरऑल मैच हारा था। मैंने आपको बताया कि कैसे के राहुल और स्काई की विकेट ने मैच बदला था। पंत का मेंशन छूट गया था, पंत ने भी बहुत ही रेकलेस शॉट खेला दोस्तों, एकदम लेग स्टंप की बॉल थी, उसको आपको कन्वेंशनल स्वीप करना चाहिए था, वो रिवर्स स्वीप की तरफ चले गए और आउट हो गए। कोई ज़रूरत नहीं थी उस शॉट की भी। तो तीन Batter ने तो ऐसे ही विकेट दे दिए, के एल, स्काई और पंत ने। तो बहुत ही निराशाजनक परफॉर्मेंस थी कल। तो एक प्लेयर को टारगेट करना ये अच्छी बात नहीं है। मैं अपने प्लेटफॉर्म से भी यही बोलना चाहूँगा। तो अब बात करते हैं कल के कुछ स्टैट्स के बारे में। ये देखिए कल का परफॉर्मेंस, आप देखिए शदाब की बॉलिंग देखिए दोस्तों। शदाब ने आप देख सकते हो ये है शॉर्ट, फिर होता है शॉर्ट गुड लेंथ, फिर होता है गुड लेंथ, फिर होता है फुल बॉल, फिर होता है यॉर्कर और फिर होता है फुल टॉस। आप देख सकते हो फुल टॉस और यॉर्कर उन्होंने एक भी नहीं डाली है, फुल टॉस एक भी नहीं डाली है। आप अगर देख सकते हो कि चहल की बॉलिंग, तो उन्होंने फुल टॉस डाली थी रिजवान को और सिक्स खाया था। तो आप कंट्रोल देखिए शदाब खान का, यहाँ आप देख सकते हैं कि उन्होंने फुल टॉस फेंकी ही नहीं है, तो उन्होंने उनको बड़े शॉट्स नहीं खेले गए उनके खिलाफ। और आप देख सकते हैं कि उन्होंने गुड लेंथ बॉल डाली है और फुल बॉल डाली है, तो आप शॉर्ट फेंकोगे ही नहीं, शॉर्ट बॉल भी नहीं है, फुल टॉस भी नहीं है, तो बैटर्स को मौका नहीं दिया है। शदाब खान एक बहुत एक्सपीरियंस बॉलर हैं, मेरे को पाकिस्तान के सबसे अच्छे प्लेयर में से एक लगते हैं वो, उनका एटीट्यूड गजब का है, उनका और रिजवान का मेरे को बेस्ट लगता है एटीट्यूड। इनफैक्ट बाबर आजम से भी एटीट्यूड अच्छा अगर मैं मानता हूँ तो शदाब खान और मोहम्मद रिजवान का होता है पिच पे। और कल ऐसा खेल दिखाया है मोहम्मद नवाज ने, उनकी उनका भी मेंशन करना ज़रूरी है। इनका भी आप देखिए परफॉर्मेंस, एकदम मार लगी हुई थी पाकिस्तानी बॉलर्स को। पाँच ओवर में 56 रन बन गए बन गए थे। तो उस समय फुल टॉस एक भी नहीं दिया और कुछ शॉर्ट बॉल भी नहीं फेंकी एक बार भी, प्रेशर में नहीं आए दोनों स्पिनर्स पाकिस्तान के। तो आप देख सकते हो वहीं डिफरेंस क्रिएट हो गया है। और इंडियन बॉलर्स जो मिडिल ओवर्स में बहुत रन पिटाए, उसका भी कंपैरिजन करेंगे हम लोग।
देखिए दोस्तों, पावर प्ले में हमारे रन बासठ थे और पाकिस्तान के 44 थे, तो वहाँ तो हम लोग को लगभग 18 रन का मार्जिन था। उसके बाद टेन ओवर ब्रेक पे भी देखिए, हम लोग 93 पे थ्री थे और पाकिस्तान 76 पे टू थी। उसके बाद ही मैच चेंज हुआ है दोस्तों। हम लोग ने मिडिल ओवर्स में इतनी ख़राब बल्लेबाजी की है, thanks to sky, Pant, KL को भी आप मान लो, लेकिन वो 10 ओवर से पहले ही चला गया था, फिर भी इन्होंने काफ़ी गंदी बल्लेबाजी की और हम लोग की गेंदबाजी भी उतनी ही गंदी हुई ये मिडिल ओवर्स में, और यही डिफरेंस क्रिएट हो गया। आप देखो सेवेंटी सिक्स पे टू है पाकिस्तान इन टेन ओवर्स, फिर ट्वेल्व पॉइंट टू ओवर्स में हंड्रेड हो जाता है, मतलब चौबीस रन उन लोग ने सिर्फ चौदह गेंद पे कर दिए। और फिर आप देख सकते हो कि इनकी पार्टनरशिप मोहम्मद रिजवान और मोहम्मद नवाज़ की ज़बरदस्त हुई और थर्ड विकेट पार्टनरशिप सिर्फ 29 बॉल्स में 50 हो गई थी और फिर 150 इन, इन लोग ने 17.2 में क्रॉस किया। तो मिडिल ओवर्स ही डिफरेंस क्रिएट किया है, इसलिए Ashwin को खिलाना मेरे हिसाब से ज़रूरी है। और Axar Patel को, Axar Patel के पास कंट्रोल है, वो ख़राब गेंदबाजी बहुत कम करते हैं, बहुत कम बॉल ख़राब डालते हैं और एक आपको Batter भी प्रोवाइड करेंगे, मतलब बैटिंग भी प्रोवाइड कर देंगे, तो उनका खेलना कल अहम हो सकता है दोस्तों। और अब बात करेंगे कि स्केड्यूल क्या है, स्केड्यूल किस तरह से लाइंड अप है। तो आप देख सकते हो कि कल India का मुकाबला होगा Sri Lanka से, जो कि मैच डू और डाई होगा India के लिए, जीतना बहुत ज़रूरी है कल का मैच। फिर अफ़गानिस्तान वर्सेस पाकिस्तान है सेवेंथ को, और फिर एट को इंडिया वर्सेस अफ़गानिस्तान है। तो अफ़गानिस्तान के लिए थोड़ा मुश्किल होने वाला है क्योंकि उनको बैक टू बैक मैचेस खेलने हैं इस गर्मी में, वो इजी नहीं होता है। जिसने भी स्केड्यूल बनाया है बहुत ही टफ बनाया है बी बी वन टीम के लिए। तो पता नहीं कैसे मैनेज करेगी अफ़गानिस्तान टीम, ये देखना होगा। और फिर Sri Lanka versus Pakistan last match है, तो अगर दो मैच India जीत जाती है अगला तो क्वालिफाई हो सकती है, लेकिन फिर नेट रन रेट प्ले में आएगा, क्योंकि मान लीजिए कल India जीतती है Sri Lanka से तो Sri Lanka एक मैच हार जाएगी, लेकिन अगर Sri Lanka पाकिस्तान को हरा देती है और पाकिस्तान अफ़गानिस्तान को हरा देता है तो दो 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 सब तीन टीम के दो पॉइंट्स दो गेम हो जाएंगे जीत जीतने वाले। जैसे कि पाकिस्तान, India और Sri Lanka दो जीत के साथ टाई रहेंगे, फिर नेट रन रेट प्ले में आएगा। इसलिए India को कन्विंसिंगली जीतना भी ज़रूरी है कल का मैच। तो प्रेशर तो होगा इंडियन टीम पे, अब कैसे वो प्रेशर झेलते हैं। और Sri Lanka mind you form side है इस समय दोस्तों, दो मैच जीत के आ रही है। उन्होंने पिछला मैच अफगानिस्तान को हराया, उससे पहले बांग्लादेश को हराया, काफ़ी ज़बरदस्त चेजेस किए। उनकी हिस्ट्री में इतनी अच्छी चेजेस नहीं हुए हैं जितना इस बार किया है Sri Lanka ने। 180 प्लस और 175 प्लस चेज किया है। महेला जयवर्धने का भी ट्वीट देखा होगा आपने कि वो कितना प्रेस कर रहे थे श्रीलंकन प्लेयर्स को। तो कल का मैच बहुत ज़बरदस्त होने वाला है दोस्तों। India को अपना कॉम्बिनेशन सुलझाना होगा। अगर वो अक्षर को खिलाते हैं और Ashwin को खिलाते हैं तो मेरे हिसाब से अच्छे बॉलिंग ऑप्शन हो जाएँगे और फिर India के लिए थोड़ा ईजी होगा बैटिंग भी करना, बॉलिंग भी करना। और अंधाधुंध शॉट्स प्लीज़ ना खेलें, थोड़ा टाइम लें। ऐसा नहीं है कि ओवर्स ख़त्म होते जा रहे हैं। अगर आपके 12 ओवर्स हो गए हैं और 8 विकेट बाकी है, 9 विकेट बाकी है, तब समझ में आता है आप रिस्क लो। लेकिन आप अगर 90 रन हो और 8-9 ही ओवर हुए हैं और उसमें 2-3 विकेट चले गए हैं, तब आपको रिस्क लेना बनता नहीं है दोस्तों। आपको थोड़ा इनिंग को चलाना भी पड़ता है। और India के साथ हमेशा से डिसएडवांटेज ये रहती है कि हम लोग के जो बॉलर्स हैं वो बिल्कुल बैटिंग नहीं करते हैं। आप ऑस्ट्रेलिया के साथ यही देख सकते हो कि आप अगर मिचेल स्टार्क को दे रहे हो कुछ बॉल्स तो मिचेल स्टार्क मार देंगे। आप पाकिस्तान के साथ भी ये एसोसिएट कर सकते हो कि उनके जो दो बॉलर्स हैं, दो स्पिनर मोहम्मद नवाज और शादाब खान, प्रॉपर Batter हैं दोस्तों। ऐसे कहाँ है हम लोग के पास? हम लोग की क्या रवि बिश्नोई बैटिंग बैटिंग कर लेंगे आपको, या यूजी चहल यूजी चहल तो बैट ही पकड़ लें वो बहुत है। तो वही बात है दोस्तों, हम लोग के बॉलर्स बिल्कुल कंट्रीब्यूट नहीं करते हैं बैट से। एक हर्षल पटेल करते थे तो वो इंजर्ड हैं, और रविंद्र जडेजा करते थे वो भी इंजर्ड हैं। तो Axar Patel को खिलाना बहुत ज़रूरी है। Ashwin खेलेंगे तो ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ेगा। चहल की फॉर्म बहुत अभी गई हुई है, तो उससे अच्छा है कि आप Ashwin को ट्राई कर लो। Ashwin को लाए ही क्यों आप, अगर आप खिला ही नहीं रहे हो कोई मैच तो, और आपको बैटिंग भी प्रोवाइड कर देंगे और एक एक्सपीरियंस्ड हेड है, उनको पता है कि उनको क्या करना है, तो उतना कैप्टन को बताना भी नहीं पड़ेगा उनको। और रवि बिश्नोई को आप कल भी परस्यू करो, क्योंकि उन्होंने अच्छा बॉल डाला था, एक कॉन्फिडेंस भी होगा उनको, क्योंकि काफ़ी दिक्कत क्रिएट किया था और बाबर आजम का विकेट भी मिला था उनको, तो उनका कॉन्फिडेंस हाई होगा, तो इसलिए उनको ट्राई करना चाहिए और India को इसी कॉम्बिनेशन से जाना चाहिए। बहुत अच्छा मैच होने वाला है दोस्तों कल, मज़ा आने वाला है। India टेस्ट होगी कल, और इससे India का टेम्परामेंट भी पता चलेगा कि India किस कॉन्फिडेंस से खेल रही है आजकल, क्योंकि एक डिफीट कोई भी टीम को ख़राब या अच्छा नहीं बना देती है, लेकिन आपका टेम्परामेंट बहुत मैटर करता है। और T twenty cricket is is all about momentum. Momentum किसके तरफ होता है? अभी तो है Sri Lanka के तरफ, क्योंकि वो दो बैक टू बैक मैचेस जीतते हुए आ रही है और India अभी जस्ट हारी है कल ही, तो मुश्किल होगा India के लिए। लेकिन अच्छी टीम वही है दोस्तों जो मैच और मोमेंटम को बदले अपने पक्ष में। तो यही था दोस्तों आज के वीडियो में। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो please like this video and subscribe to our channel. Thank you so much.